वृषभ राशि वालों का आने वाला दिन यानी कि 19 मई 2021 का दिन कैसा बीतेगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ 19 मई 2021 के पंचांग के बारे में। आज तिथि है सप्तमी, नक्षत्र है आश्लेषा, पक्ष है शुक्ल पक्ष, दिन है बुधवार। आने वाले समय में सूर्य उदय का समय है पाँच बज के अट्ठाईस मिनट में। सूर्य अस्त का समय है सात बज के छः मिनट में। ऋतु है ग्रीष्म। आज का दिन काल है तेरह घंटे अड़तीस मिनट बत्तीस सेकेंड का। महीना है वैशाख। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए शुभ समय नहीं है। अशुभ समय शुरू होता है ग्यारह बज के पचास मिनट ए एम से बारह बज के चौवालीस मिनट पी एम तक। राहु काल शुरू होता है बारह बज के सत्रह मिनट पी एम से दो बजे पी एम तक। दिशाशूल है उत्तर दिशा की ओर। तो ये था आज का पंचांग। मित्रों, इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक है, तो आप उसे भी सुने ताकि आपका आने वाला समय बेहतर एवं शानदार हो सके। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके प्रेम जीवन के बारे में। मित्रों, आने वाले समय से पहले यदि आपने अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से कोई भी वादा किया था, कोई भी प्रॉमिस किया था, तो आने वाले समय में अपने वादे को आपको पूरा करना चाहिए, क्योंकि यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो आने वाले समय में आपका प्रेम संबंध बहुत ज़्यादा खराब होगा। तो आने वाले समय में इन बातों का ध्यान आपको रखना होगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके व्यापार, आपके व्यवसाय की बात करें तो आने वाले समय में यदि आप अपने कामकाज में कोई भी परिवर्तन, कोई भी बदलाव करना चाहते हैं तो परिवर्तन करने से पहले जो आपके सहकर्मी हों, जो आपके कर्मचारी हों, उन लोगों के साथ में आपको बात करना चाहिए एवं उन लोगों से बात करने के बाद ही कोई भी परिवर्तन आपको करना चाहिए, क्योंकि यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो आने वाले समय में आपके व्यापार, आपके व्यवसाय के क्षेत्र में परेशानी का सामना आपको करना होगा। मित्रों, इसके बाद मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके पढ़ाई लिखाई, आपके शिक्षा के बारे में। मित्रों, आप में से जो भी जातक छात्र हैं, विद्यार्थी हैं, तो आने वाले समय में आपको अपने पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में समय के दुरुपयोग से बचना होगा, क्योंकि आने वाले समय में यदि आप अपने कीमती समय को बर्बाद करते हैं तो आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली रंग है लाल और मैरून। आपके लिए भाग्यशाली अंक है दो यानी कि टू। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको भगवान गणेश की पूजा करनी चाहिए। मित्रों, यदि आप ऐसा करते हैं, इस टोटके को यदि आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो के नीचे जय श्री गणेश कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।